गाजयबाद में एक अजीबो गरी मामला सामने आया है जहां एक इन निजी कॉलिज के प्रिंस्पल ने कॉलिज के चात्रों के प्रवेश पर महज इसलिए रोप लगा दी क्योंकि उन्होंने अपने माथे पर टीका लगाया हुआ था। यही हिंदू रक्षादल के लोगों को मिली तो हिंदू रक्षादल की कारिकरता मौके पर पहुचे और इस दौरान प्रिंस्पल की तरफ से पुलिस भी बुलाई गई और प्रिंस्पल को पुलिस और हिंदू रक्षादल के कारिकरताओं के सामने बैक फुट पर आना पड़ तो वहीं हिंदू रक्षादल के महानगर महमंत्री, मनोज हिंदू ने बताया कि गाजियाबाद के थाना कवी नगर इलाके में इन ग्राहम इन्रस्ट्रियल ट्रेनिंग इंसिट्यूट है, जहां पर सभी धर्म से जुड़े चात्र सिक्षा ग्रहन करते हैं, मंगलवार को जो सब्सक्राइबाद के महानगर महमंत्री हूं और जैसे कि महमला इससर कि मंगलवार के दिन इंस्टिट्यूट में बच्चों को टीगा लागा करके आने समना कर दिया, और फिल प्रिंसिपल ने वहां तक के यह तक काउनों से कि यह भगवान को क्या पूस्तों तो पत्थर ह मत मानों भगवान को कुछ नहीं है तो इसलिए हमको जब सूचना मिली तब हम पहुचे अपने साथियों के साथ मोगे पर तब उस प्रिंसिपल ने इतनी बात करने के वाज़ा उसने माफी मागी हमसे और उसे माफी मंगवाई गई नहीं तो ऐसा तो देखो नहीं होता हिंदु रक्षादल के कारिकरताओं का कहना है कि इस तरह की हरकत किसी भी रूप में बरदाश नहीं की जाएगी अपने आसपास की खबरों के लिए सबस्क्राइब करें रॉयल बुलिटिन और इस वीडियो पर कॉमेंट के जरीए अपनी राय देना ना भूले